नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news for nation. इन दिनों बिहार के अपर मुख्य सचिव kk pathak जो हैं काफी ज्यादा चर्चाओं में बने हुए हैं। खास करके बिहार की शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए kk pathak लगातार नियमों में बदलाव कर रहे हैं। जहां एक तरफ बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर से विवाद को लेकर हो या फिर स्कूल के टीचरों को लेकर हो, kk pathak इन दिनों चर्चाओं में काफी ज्यादा हैं। वहीं kk pathak ने कॉलेज के कुलपतियों को ये साफ आदेश दे दिया है कि अगर कॉलेज में स्टूडेंट नाम मात्र के हैं तो ऐसे स्टूडेंट का मान्यता रद्द की जाए, साथ ही साथ कॉलेज की भी मान्यता है उसे भी रद्द कर दी जाए। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के नए आदेश के मुताबिक वैसे कॉलेज जहां स्टूडेंट की संख्या नाम मात्र की है उनकी मान्यता रद्द की जाएगी। इसको लेकर कॉलेज की मान्यता रद्द करने को लेकर सभी विश्वविद्यालय के कुलपतियों को आदेश जारी किया गया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak ने गुरुवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी कुलपतियों के साथ बैठक की है। इस बैठक में I A S kk pathak ने कागज पर चल रहे अंगीभूत डिग्री कॉलेज की मान्यता रद्द करने का आदेश दिया है। यही नहीं, अपर मुख्य सचिव kk pathak ने एफिलिएटेड अल्पसंख्यक कॉलेज के लिए भी निर्देश जारी किया है। कागज पर स्टूडेंट को दिखाने वाले अल्पसंख्यक कॉलेज को रद्द करने का भी आदेश दे दिया है। I A S kk pathak ने शिक्षकों की शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मियों की उपस्थिति की जानकारी की भी मांग की है। अंगीभूत डिग्री कॉलेज के शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मियों का अटेंडेंस को उपलब्ध कराने का भी निर्देश दिया गया है। शिक्षा अपर मुख्य सचिव kk pathak ने कुलपतियों को कहा है कि सभी मान्यता प्राप्त कॉलेज के शिक्षक और उनके कर्मियों जो हैं वो अटेंडेंस सीट दोपहर तीन बजे तक शिक्षा विभाग को भेज दें। अटेंडेंस सीट उपलब्ध नहीं किए जाने पर कार्यवाही करने की भी बात कही है। हम बता दें कि बिहार में कुल दो सौ सत्ताईस एफिलिएटेड कॉलेज हैं। इन कॉलेज पर kk pathak के आदेश की तलवार खिंच गई है। I A S kk pathak ने सभी विश्वविद्यालय के कुलपतियों को यह भी निर्देश दिया है कि वो एम ए जे एम सी केस को निपटारा कराएं। इसके लिए उन्होंने बाईस जुलाई का डेडलाइन दिया है। शिक्षा पर मुख्य सचिव के कुलपतियों को कहा गया है कि कोर्ट से जुड़ी एम ए जे एम सी केस का निपटारा अनिवार्य रूप से करें। साथ ही साथ निपटारा नहीं किए जाने पर कार्यवाही के लिए भी तैयार रहें। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak ने सूबे के अस्सी हजार सरकारी स्कूल के हेडमास्टर और प्रभारी प्रधान अध्यापक के वित्तीय प्रबंधन कार्य के लिए नया गाइडलाइन जारी किया है। ये गाइडलाइन चौदह पेज का है। नए गाइडलाइन में कहा गया है कि स्कूल के बैंक खाते कितने हैं, किस प्रकार के हैं, बैंक खाते कैसा हो, इसको लेकर नियत तय की जाए। नए गाइडलाइंस में शिक्षक ट्रेनिंग में शामिल किए जाने वाले को कहा गया है कि अपर मुख्य सचिव kk pathak ने कहा कि नई गाइडलाइन को अनिवार्य रूप से लागू किया जाए।
तो जहां एक तरफ kk pathak जब से शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव बने तब से लगातार शिक्षा व्यवस्था में नए नए नियम ला रहे हैं, कड़े नियम ला रहे हैं, शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए हर एक प्रयास कर रहे हैं। तो वहीं अब कुलपतियों को ये साफ आदेश दे दिया गया है कि अगर उनके कॉलेज में नाम मात्र के स्टूडेंट हैं तो ऐसे कॉलेज की जो मान्यता है उसे रद्द कर दी जाएगी। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अनेक अपडेट्स के लिए देखते रहे news for nation.